दोस्तों, बिहार में चल रहे BPSC शिक्षक बहाली को लेकर कल पटना हाई कोर्ट में 11 केसों की सुनवाई हुई, जिसमें पटना हाई कोर्ट ने सरकार को बड़ी राहत दी है और नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। अगली सुनवाई कब होगी इस पे भी चर्चा करेंगे और साथ ही जो भी सीटेट बीटेट अपेयरिंग स्टूडेंट है उनको क्या करना चाहिए, उनको क्या पढ़ना चाहिए, क्योंकि उनके साथ बहुत सारी प्रॉब्लम है कि वे सीटेट की तैयारी करें या फिर यहाँ पे BPSC की तैयारी करें। कुछ ऐसे भी अपेयरिंग स्टूडेंट है जो बीएड स्टूडेंट है, तो सबके ऊपर हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे, तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं।
BPSC वन टू फाइव के लिए गाइड की बुक है। इस ज़रूर इस इससे आपको जो भी थ्योरी पोर्शन है आप उससे उसको आप आकलन कर सकते हैं, अपने आप को दुरुस्त कर सकते हैं। ये वन टू फाइव के लिए प्रैक्टिस होगी। जो भी 120 क्वेश्चन का जो चेंज हुआ है पैटर्न, नए पैटर्न के हिसाब से ऑलरेडी बहुत लोग इसको देखते हैं। और प्लस ये है आपकी भाषा की बुक। तो जो भी सीटेट अपेयरिंग वाले बच्चे हैं उनके लिए महत्वपूर्ण सूचना ये है कि इस तीनों बुक को आप ज़रूर अध्ययन कीजिए। इससे आप अपनी एक सीट ज़रूर पक्का कर सकते हैं आने वाले BPSC शिक्षक, खासकर one class one to five के लिए।
दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं पटना हाई कोर्ट के फैसले को लेके। पटना हाई कोर्ट ने कल राज्य सरकार को बड़ी राहत दी है और जो नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है BPSC के माध्यम से बिहार शिक्षक की, उसको रोक लगाने से इनकार कर दिया है, क्योंकि छात्रों ने जो भी यहाँ पे केस किया था वह इसे रोकने के लिए, यानी कि स्टे लेने के लिए, एग्जाम को रोकने के लिए किया था, लेकिन पटना हाई कोर्ट ने ऐसा कोई भी निर्णय नहीं लिया जिससे छात्रों के हित में है। उन्होंने साफ कहा कि इसमें स्टे की ऐसी कोई बात नहीं है, नई नियमावली है, अच्छी है। उन्होंने अभी तक यहाँ पे कोई मेंशन ही नहीं किया कि इस पे स्टे लग सकता है। फिर इन्होंने अगली सुनवाई देखिए 26 अगस्त को दे दी है। अब समझिए, देखिए खेला देखिए, आपको पता है कि 24, 25 और 26 को एग्जाम है, तो इन्होंने जानबूझ के 26 अगस्त को दिया है ताकि एग्जाम भी खत्म हो जाए, यानी कि जो भी यहाँ पे फैसला आ रहे हैं वह गवर्नमेंट के हाथ में आ रहे हैं। देखिए जिसकी सत्ता होती है उसके हाथ में मलाई होता है, वही वाला बात है। तो जो सत्ता है नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के, तो उन्हीं के पक्ष में तो फैसला आना ही है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो आप लोग अब तो टूट चुके हैं, सभी टूट चुके हैं, तो इसलिए अब ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अब आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए, अब आपका कुछ भी नहीं होने वाला है। आप अपना दिमाग को डाइवर्ट करना बंद कीजिए, आप 100% फोकस कीजिए अपने पढ़ाई के ऊपर। अब थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं कीजिए, जो होना होगा जिसको करना होगा करेगा, अब कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि जब चीज़ें ही निकल जाएगी, जब सब कुछ हो ही जाएगा 26 अगस्त तक, तो फिर बाद में क्या फ़ायदा होगा, कुछ नहीं होने वाला है। ये सिर्फ एक मतलब आप लोग को हौसला देने के लिए कि 26 अगस्त को सुनवाई होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी यहाँ पे मुझे नहीं लग रहा कि यहाँ पे आपको कुछ निकल के आएगी। तो इसलिए आपको भटकने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। आप लोग अपने पढ़ाई के ऊपर फोकस कीजिए, पढ़ाई को ध्यान रखिए और उसके ऊपर जितना फोकस करेंगे उतना फ़ायदा आपको होगा। कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ होती जा रही है। अब बात करते हैं कि जो सीटेट या पेयरिंग स्टूडेंट है उनको क्या करना चाहिए। जो सीटेट या पेयरिंग स्टूडेंट है, अभी मैंने आपको तीन बुक्स बताया, उस तीन बुक्स को आप फॉलो कीजिए, बस उतना आपके लिए काफ़ी है, ज़्यादा परेशान ना हो, क्योंकि दोनों आपको उसमें कवर हो जाएगा, आपका BPSC और सी टेट भी आपका वहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। ताकि आपको और भी मेहनत तो करना पड़ेगा, लेकिन आप उतना बुक्स पढ़े आपका वहाँ से काम चल जाएगा। और बात करते हैं कि फॉर्म भरने की जो आखिरी तिथि रखी गई है वह 12 जुलाई है, क्या यह डेट आगे बढ़ेगी? तो देखिए यह डेट आगे बढ़ सकती है, लेकिन आपको क्या करना है, आपको जितनी जल्दी हो सके फॉर्म को फिलअप कर लीजिए, क्योंकि आज 5 जुलाई आपका हो गया है और फॉर्म भरने की प्रक्रिया जो है लगातार बढ़ रही है, क्योंकि सभी स्टूडेंट कल चार जुलाई का इंतजार कर रहे थे कि पटना हाई कोर्ट का जजमेंट क्या आता है, तो जजमेंट तो आ चुका है, अब पढ़ाई के बिना काम नहीं चलेगा और लोग जो है आज से फॉर्म भरने की प्रक्रिया तेजी कर देंगे। कल तक की बात करें तो एक लाख सात से सत्तर हज़ार तक फॉर्म गिरे हुए हैं और आज से देखिएगा मुझे जहाँ तक लगता है कि डेली आपको एक लाख फॉर्म गिरने का अनुमान है कि डेली जो है एक लाख फॉर्म आपको देखने को मिल सकता है। तो इसलिए जितनी जल्दी हो सके आप सभी फॉर्म को फिलअप कीजिए, क्योंकि बाद में क्या होगा ना, जब ज़्यादा फॉर्म गिरना शुरू हो जाएगा तो सर्वर भी आपका काम करना बंद कर देगा, यानी कि फिर आपको दिक्कत का सामना करना पड़ जाएगा, फॉर्म भरने में बहुत ज़्यादा आपको दिक्कत होगी। तो इसलिए मेरी बात माने तो आप कृपया करके आज और कल फॉर्म को फिलअप कर ले। बहुत ज़्यादा डिले हो तो एक दो दिन आप डिले कर सकते हैं, लेकिन आप ये मत इंतजार कीजिए कि हम ग्यारह को भरेंगे, हम बारह को भरेंगे, हम दस को भरेंगे। ऐसी गलती आप बिल्कुल ना करें, ऐसी गलतियों से बचें, नहीं तो इसका नुकसान खुद आपको ही उठाना पड़ेगा, क्योंकि जब सर्वर पे लोड पड़ेगा और डेली जो है एक लाख दो लाख जब फॉर्म गिरेंगे अब, क्योंकि अब कोई जजमेंट आने वाला नहीं है, अब सभी फॉर्म भरेंगे, यहाँ तक कि नियोजित शिक्षक भी इसमें अब शामिल होंगे, आप ध्यान रखिएगा। तो फॉर्म भरने की प्रक्रिया काफ़ी तेज़ होती नजर आएगी आज से, तो जितनी जल्दी हो सके आप सभी फॉर्म को फिलअप कर ले। और जो आगे अपडेट आएगी मैं आपको टेलीग्राम चैनल, यानी कि हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप सर्च कीजिए टेक स्टडी बीएड, आप यहाँ से भी जानकारी को ले सकते हैं। और साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे की जो भी न्यूज़ हो आपको यहाँ पर अपडेट मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।